हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Nautiyal Ji Vlogs में। तो जैसे कि आप अभी देख पा रहे होंगे मैं पेट्रोल पंप पे हूँ और साथ में ही ये देखिए मेरी गाड़ी में पेट्रोल काफ़ी कम है और गाड़ी चली हुई है तिहत्तर हज़ार चार सौ तेईस किलोमीटर। तो मैं ये इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आज की जो वीडियो होने वाली है, मुझे जाना है Gurgaon Manesar, जो कि मेरे घर से एक सौ पचास साठ किलोमीटर के करीब है। और साथ में ही काफ़ी लोगों का मुझसे ये क्वेश्चन होता है कि गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है और मतलब परफॉर्मेंस और माइलेज कितना देती है गाड़ी। मतलब काफ़ी लोगों के मन में तो ये रहता है कि जो टाटा नैनो है वो जब हाईवे पे चलती होगी तो उसके बगल से अगल अगल बगल से जो भी गाड़ियाँ निकलती होगी तेज़ी में तो ये गाड़ी पूरी कांप जाती होगी। तो इस तरीके के क्वेश्चन मुझे बहुत ज़्यादा मिलते हैं कि ये गाड़ी किस तरीके की परफॉर्मेंस करती है सिटी में, हाईवे पे और उबड़ खाबड़ वाले रोडों पे। तो इन सारी चीज़ों के आज क्वेश्चन में आंसर मतलब इस वीडियो में आपको दूंगा, तो आप बने रहें मेरी वीडियो के एंड तक। और साथ में मैं आपको बताऊं कि ये जो माइलेज है वो किस तरीके से कैलकुलेट करना है, किस तरीके से आपको पता चलेगा कि हमारी गाड़ी कितना माइलेज दे रही है, ये भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो जैसे कि अभी आप देख रहे हैं मेरी गाड़ी में पेट्रोल डल चुका है सात सात सौ पंद्रह रुपये का, सात लीटर पचास ग्राम मुझे पेट्रोल मिला है। तो इसको किस तरीके से कैलकुलेट करना है कि हमारी गाड़ी ने इतने लीटर में कितना एवरेज दिया है हमको, तो ये मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो आप बने रहें मेरी वीडियो के एंड तक। तो अभी मुझे टायर प्रेशर भी पूरा कराना था, पर यहाँ पे चार पांच गाड़ियाँ ऑलरेडी खड़ी हैं, तो मैं दूसरे पेट्रोल पंप या किसी जगह पे भी जहाँ पे भी मुझे टायर प्रेशर वाला मिलेगा अपनी गाड़ी में टायर प्रेशर पूरा कराऊंगा। तो आगे चलते हैं। तो दोस्तों एक घंटा बीस मिनट इकसठ किलोमीटर रह गया है Gurgaon Manesar जाने के लिए। अभी तो मैं टायर प्रेशर पूरा कराने के लिए आया हूँ क्योंकि गाड़ी में टायर प्रेशर कम है, इस वजह से ये देखिए मैं पेट्रोल पंप में आया हूँ। जो पिछला पेट्रोल पंप था वो पाँच छः किलोमीटर पीछे था। आप अपनी गाड़ी में जब भी कभी भी कहीं भी जाएँ तो टायर प्रेशर ज़रूर पूरा कराएँ। इससे क्या होता है, अगर टायर प्रेशर पूरा ना हो तो फिर आपकी अलाइनमेंट आउट होगी। दूसरा टायर अगर किसी गड्ढे वड्ढे में जाएंगे तो वो वहाँ पे जाके फट भी सकते हैं, फूल भी सकते हैं, या फिर आपको मतलब नुकसान काफ़ी ज़्यादा होगा सस्पेंशन को भी। और साथ में ही आपका जो माइलेज टेस्ट है और जो माइलेज है और जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी कम मिलेगी अगर टायर प्रेशर ना हो पूरा तो, क्योंकि टायर प्रेशर पूरा ना होने पे क्या होता है, गाड़ी काफ़ी हिलती है और सही से परफॉर्म नहीं कर पाती है। जो टाटा नैनो की एक्चुअल में टायर प्रेशर है वो कंपनी कहती है कि छब्बीस से अट्ठाईस फ्रंट वाले टायरों में और रियर वाले टायरों में अट्ठाईस से तीस पी एस आई रखनी चाहिए। बट मैं हमेशा थोड़ा सा ज़्यादा रखता हूँ ताकि गाड़ी खड़ी रहे तो हवा अगर निकलती भी है तो इस लेवल तक आ जाए और मैं आराम से किसी जगह पे पेट्रोल पंप पे या कहीं पे भी जाके अपनी फिर से टायर प्रेशर को पूरा करा सकूँ। इसलिए मैं हमेशा ज़्यादा टायर प्रेशर रखता हूँ। तो पेट्रोल और टायर प्रेशर पूरा होने के बाद अब देखिए मैं हाईवे के ऊपर आ चुका हूँ और यहाँ पे देखिए मैंने थर्ड गियर लगाया है। और ये गाड़ी जिस तरीके से दो सिलेंडर इंजन है उस हिसाब से ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है। अगर आप चार लोगों के साथ कहीं पे भी जा रहे हैं इस गाड़ी में बैठ के, उनका साथ में एक एक लगेज है, मतलब कि एक एक बैग है, तो आप थर्ड गियर में भी साठ सत्तर की स्पीड में बहुत आराम से फुल होने के बाद भी गाड़ी बहुत आराम से थर्ड गियर में भी साठ सत्तर आराम से जाती है। उसके बाद जब आप चौथा गियर लगाते हैं तो ये गाड़ी जैसे कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे ये सत्तर की स्पीड में आ चुकी है। जैसे ही स्पीड इंक्रीज़ होगी, क्योंकि आगे देखें आप तो मैं हाईवे पे हूँ, काफ़ी गाड़ियाँ भी हैं मेरे आगे और मुझे ब्रेक भी लेने पड़ रहे हैं जिसकी वजह से। तो उस वजह से मैं अभी इसे फुल नहीं खींच रहा हूँ, इसका फुल थ्रोटल नहीं दे रहा हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देखें सत्तर की स्पीड पे चल रही है गाड़ी, साठ सत्तर की स्पीड में ये काफ़ी आराम से पहुँच जाती है। चौथे गियर पे अगर आप लगाएंगे तो ये नब्बे और सौ तलक बहुत आराम से चली जाती है हाईवे के ऊपर, जब इसे एक स्टेट वो मिलती है, क्योंकि मैंने इसे एक सौ दस की स्पीड तक चलाया है। पर आप लोग ऐसा ना करें, जब कभी आप लोग चलें तो अस्सी तक की स्पीड में चलें। और इससे क्या होता है कि हमारी जो ब्रेकिंग होती है वो काफ़ी अच्छी लगती है, ब्रेकिंग काफ़ी अच्छे से काम करती है अस्सी की स्पीड तक। और इसके बाद जो है इसमें क्योंकि ए बी एस नहीं है तो ब्रेक लगाने में जब हम ओवर स्पीडिंग करते हैं तो एक्सीडेंट होने के काफ़ी ज़्यादा खतरे हो जाता है। तो इसलिए हमेशा जब भी आप अपनी गाड़ी को चलाएं, चाहे कोई सी भी गाड़ी हो, स्पीड लिमिट में ही हमें चलाना चाहिए ताकि हमारा जो एक्सीडेंट का खतरा है वो काफ़ी कम हो जाए। तो अस्सी की स्पीड काफ़ी अच्छी होती है हर गाड़ी के लिए चलने के लिए, और बाकी का तो जो हमारी रोडें होती हैं उसके हिसाब से हमें चलना चाहिए। तो अभी हम आ चुके हैं ट्रैफिक में, और मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, टाटा नैनो जो है ट्रैफिक के मामले में काफ़ी अच्छी गाड़ी है, छोटी सी गाड़ी है। इसकी जो कटिंग है वो कम जगह में ही कट जाती है, तो जो ट्रैफिक में निकलने के लिए होता है इसका काफ़ी अच्छा परफॉर्म होता है। मैं क्योंकि जब भी ट्रैफिक में फंसता हूँ तो जैसे और गाड़ियाँ हैं उन्हें साइडों से निकलने के लिए बहुत मतलब थोड़ा सा स्ट्रगल सा करना पड़ता है, पर इसमें ऐसा कुछ नहीं है, छोटी सी गाड़ी है, कहीं से भी काट के निकल जाती है। मतलब इसे जगह कम चाहिए होती है और और गाड़ियों के मुकाबले, तो ट्रैफिक में हम आसानी से फंसते नहीं हैं और आराम से निकल जाते हैं। तो इस चीज़ के लिए भी गाड़ी काफ़ी बेस्ट है ट्रैफिक के लिए, जो दिल्ली में या कहीं भी जो ट्रैफिक लगता है उसके लिए नैनो काफ़ी बेस्ट गाड़ी है, कहीं से भी निकल जाती है। एक और चीज़ की गाड़ी को लेके काफ़ी लोगों के मन में होता है कि ये जो है फ्लाईओवर या पहाड़ों के ऊपर चढ़ जाती है, तो ये देखिए फ्लाईओवर के ऊपर तो ये बहुत ही आसानी से चढ़ती है। और मैं पहाड़ों पे तो कई बार गाड़ी को लेके गया हुआ हूँ, पहाड़ों पे भी इसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। साठ सत्तर की स्पीड तो इसकी पहाड़ों पे भी नॉर्मल मुझे मिल जाती है। मैं, मैं जो चलाता हूँ पहाड़ों पे, मैं पचास से साठ की स्पीड में भी पहाड़ों पे काफ़ी आराम से इस गाड़ी को लेके जाता हूँ और चलाता हूँ। मुझे कभी भी कोई भी पहाड़ों पे इस गाड़ी को लेके कोई शिकायत नहीं हुई, काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है, चाहे चार लोग बैठे हों और उनका सारा सामान हो, मतलब गाड़ी फुल भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि होता है कि स्ट्रगल कर रही हो चढ़ने में या ऐसा कुछ, कभी भी ऐसा कुछ नहीं होता। बहुत आराम से और बहुत अच्छा परफॉर्म देती, परफॉर्मेंस करती है ये पहाड़ों पर भी। तो दोस्तों अट्ठारह किलोमीटर रह गया है गुड़गांव। अभी आप देख रहे हैं कि अगल बगल से भी काफ़ी गाड़ियाँ चल रही हैं। जैसे कि लोगों के मन में होता है कि जब इसके बगल से कोई गाड़ी निकलती होगी तो ये आ, कांप जाती है या पूरी हिल जाती होगी, कोई इस गाड़ी स्पीड में निकलती होगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है इस गाड़ी के साथ में। जैसे और गाड़ियाँ नॉर्मल चलती है, अच्छे से चलती है, उसी हिसाब से भी ये चलती है। जैसे कि आपकी अल्टो हो गई तो अल्टो के मुकाबले जैसे अल्टो चलती है वैसी ये भी सही तरीके से स्टेबल रहती है। बगल से अगर कोई गाड़ी भी निकले तेज़ी में तो मुझे तो आज तक कभी ऐसा फील नहीं हुआ। तो जैसे कि अभी आप देखें, मैं साठ की स्पीड पे चल रहा हूँ और मेरे अगल बगल से भी गाड़ियाँ जो है अस्सी नब्बे सौ इस तरीके से निकल रही है, पर मुझे ऐसा कभी फील नहीं हुआ कि ये मतलब हिल रही है या कांप रही है गाड़ी। जैसे आप अभी सामने देख रहे होंगे ट्रक है, तो मैं ट्रक के साइड में भी लगा लेता हूँ और फिर निकालता हूँ उसके अगल बगल से। तो कभी भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि ये कुछ भी होगा, कुछ भी मतलब कि हिलेगी या डुलेगी, ऐसा कुछ कभी भी फील नहीं हुआ। तो ये देखिए ट्रक अभी साइड चल रहा है, मैं थोड़ा ट्रक से आगे निकाल लेता हूँ और अभी आपको कम से कम 80 की स्पीड भी दिखाऊंगा इसकी, जो इस ट्रैफिक में भी 80-90 की स्पीड काफ़ी आराम से ले लेती है, वो भी दिखाऊंगा इसी ट्रैफिक में चला के, अगर मुझे कहीं पे भी थोड़ा बहुत मौका मिलता है तो। तो दोस्तों ये देखिए मैं ट्रक के पीछे हूँ, अभी ओवरटेक करूँगा मैं इस ट्रक को। तो आपको कभी भी अगर आप ये गाड़ी चलाएंगे तो आपको कभी फील नहीं होगा ये दो सिलेंडर इंजन है टाटा नैनो का और 624 सीसी का इंजन है, तो कभी भी आपको ये फील नहीं होगा इसमें पावर जो है कम है। तो ये देखिए अभी मैंने ट्रक को पीछे कर दिया है, पर इसमें कोई भी ऐसा जर्क या हिलना डुलना, जैसे लोग कहते हैं कि गाड़ी पूरी हिल जाती होगी, उस तरीके का आज तक मुझे कभी भी फील नहीं हुआ। हो सकता है कि और लोगों को हुआ हो। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी स्पीड 80 तक कैसे जाती है। ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए ये 80 की स्पीड में अभी यहाँ इस ट्रैफिक में भी, मतलब इस जगह पे भी अच्छे से चल रही है। तो दोस्तों अब आ चुके हैं हम कच्ची रोड पे, जहाँ पे कि काफ़ी गड्ढे वड्ढे हैं। ये मैं टोल प्लाजा के बगल वाली रोड से जा रहा हूँ। जहाँ पे भी टोल प्लाजा होगा और उसके बगल से कोई भी शॉर्टकट रास्ता होता है तो वहाँ पे क्या होता है कि हमेशा गाड़ियों के लिए गड्ढे बने रहते हैं, मतलब रोडों पे गड्ढे रहते हैं और वो रोडें कभी ठीक भी नहीं होती है। इस वजह से ताकि लोग जो टोल प्लाजा वहाँ से जाएँ, ना कि इन गड्ढों से। तो उसकी वजह से इन रोडों को भी नहीं बनाया जाता। बट बहुत से लोग, जैसे कि मैं भी शॉर्टकट के चक्कर में यहाँ से जा रहा हूँ, तो आपको ये दिखाने के लिए मैं इधर से लेके आया हूँ कि ये गड्ढे वड्ढे में कैसे निकालनी है। जब भी आप किसी भी गाड़ी को चलाते हैं तो आप हमेशा गड्ढों में जो है अपनी स्पीड को स्लो रखें। जब भी आप गड्ढे में उतारते हैं गाड़ी को तो बहुत धीरे से उतारें, ब्रेक लेके उतारें, ताकि आपके जो जो सस्पेंशन है वो ख़राब ना हो। क्योंकि तेज़ी से जब हम उतारते हैं तो सस्पेंशन में काफ़ी प्रेशर पड़ता है, मतलब जो हमारे शॉकर, आरम, लिंक रॉड, ये सारी चीज़ें होती है आगे पीछे, वो लगती ही नहीं है फिर अगर धीरे धीरे चलाते हैं और धीरे से निकालते हैं। और साथ में जिन गाड़ियों का आगे इंजन होता है उनके नीचे से जो चैम्बर होता है, ऑयल चैम्बर, वो भी नहीं लगता। अगर ऑयल चैम्बर में कुछ भी लगता है, मतलब कि वो कट लग जाए या फट जाए, तो वहाँ से ऑयल लीक करता है और उससे क्या होता है कि हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। ऑयल लीकेज की वजह से हमें इंजन भी करवाना पड़ सकता है। अगर ऑयल लीक हो जाए और हम गाड़ी को थोड़ा चला दें तो फिर हमारा क्या होता है कि इंजन भी ख़राब हो सकता है। तो इसलिए जब भी आप ऐसी किसी रोड पे चलें तो स्लो चलें और आराम से वहाँ से उन गड्ढों से गाड़ी को निकालें। तो इस चीज़ में भी टाटा नैनो काफ़ी अच्छी है। इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है काफ़ी अच्छा है, अल्टो अल्टो के मुकाबले, जो इसके साथ की गाड़ियाँ हैं उसके मुकाबले काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस है। ये काफ़ी मतलब हेल्प करती है, गड्ढे वड्ढे में इतनी जल्दी गाड़ी लगती नहीं है। और साथ में इसका पीछे इंजन है तो आपको हमेशा धीरे से इस गाड़ी को निकालना होता है कहीं से भी, ताकि इंजन में लगे। इसके वजह से इंजन में तो लगता नहीं है।
जो इसका गियर बक्सा होता है उसमें ज़रूर लग जाता है। तो गियर बक्से की जो हांडी है उसमें बहुतों की जो है मैंने देखी है, मैं टाटा में भी था तो वहाँ कंप्लेंट थी, जब भी वो गड्ढे वड्ढे से निकलते हैं तो उनकी जो गियर बक्से की हांडी होती है, जो गियर बक्से का बाहर का हिस्सा होता है वो नीचे लग जाता है। तो उसी वजह से होता है कि बंदे जो हैं थोड़ा तेज़ी से निकालते हैं गड्ढों में, तो वो चीज़ जो है लग जाती है। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि अपनी गाड़ी को जब भी गड्ढे वड्ढे हों तो वहाँ से धीरे से निकालें। उससे क्या होगा कि आपकी जो गाड़ी है वो भी सेफ़ रहेगी और आपके जो खर्चा है, जो पैसे हैं वो गाड़ी में ज़्यादा नहीं लगेंगे। तो इसलिए अपनी गाड़ी को ऐसी जगहों पे थोड़ा स्लो चलाएं, धीरे से चलाएं और अच्छे से देखकर मतलब चलाएं, जिससे कि आपको ज़्यादा नुकसान ना हो। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जो इसकी ब्रेकिंग सिस्टम है वो कैसे काम करती है। जैसे कि हम अगर साठ सत्तर की स्पीड में हों और हम अचानक से ब्रेक लें तो ये किस तरीके से काम करता है। साथ में आपके ब्रेक भी अच्छे होने चाहिए, मतलब कि ब्रेक घिसे हुए नहीं होने चाहिए ज़्यादा। अगर घिसे हुए हैं तो आप कम स्पीड में ब्रेक लगाएं, ना कि ज़्यादा स्पीड में ब्रेक का यूज़ करेंगे तो फिर वो थोड़े आपके लिए हार्मफुल ही होंगे। जैसे कि अभी मैं सत्तर की स्पीड में चल रहा हूँ, आप देखेंगे यहाँ पे साठ, साठ की स्पीड में चल रहा हूँ, साठ से अभी मैं सत्तर पे डालता हूँ। तो ये देखिए सत्तर की स्पीड में मैंने डाल दिया है। अब मैं जो है ब्रेक लूँगा, क्योंकि आगे जो है ब्रेकर आ रहा है, तो ये सडनली ब्रेक जैसे लूँगा तो ये पूरे ये देखिए कंट्रोल में आ गई है और काफ़ी आराम से गाड़ी उतर गई है। तो इसकी जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो भी काफ़ी अच्छा है अगर आप लिमिटेड स्पीड में चल रहे हैं तो। ये नहीं कि अगर जैसे कि अस्सी नब्बे नब्बे से ऊपर आप चल रहे हैं और उस टाइम पे सडन ब्रेक ले रहे हैं तो ये हल्का सा जो इसका टायर है वो स्किड करता है। मैंने ये काफ़ी बार किया है तो मुझे पता है। मैंने सिर्फ वो टेस्टिंग के लिए करता था, मैं चेक करने के लिए कि ब्रेक की क्या परफॉर्मेंस है। परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है। ड्रम ब्रेक होने के बाद भी इसके काफ़ी अच्छे ब्रेक लगते हैं। तो आपको हमेशा अपनी जो गाड़ी है उसे लिमिटेड स्पीड में ही चलाना चाहिए, तो आपको ब्रेक काफ़ी अच्छे मिलेंगे। तो दोस्तों मैं मानेश्वर भी पहुंच ही चुका हूं, जहां पे मुझे जाना है वहां पे अब पाँच सात किलोमीटर और रह गया है थोड़ा बहुत, तो अब मैं वहीं पे चल के आपसे बात करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ तो मैं पहुँच चुका हूँ जहाँ पे मुझे आना था, बट एक गड़बड़ हो चुकी है मेरे साथ में। ये देखिए जो पीछे वाला टायर है यहाँ पे रियर राइट का, इस पे देखिए एक लंबा सा कट लग चुका है और इसकी जो हवा है वो निकल चुकी है। ये ट्यूबलेस टायर है, इसकी वजह से इसकी जो मुझे लगता है ये हल्का ही कट है, अंदर तक जो है कम लगा हुआ है, जिसकी वजह से धीरे धीरे हवा निकली है और मुझे ढंग से पता नहीं पड़ पाया। मुझे गाड़ी लग तो रही थी कि बबलिंग कर रही है, बट मुझे लगा आ, कि रोड की वजह से हो रहा है ये सब कुछ, क्योंकि वहाँ की रोडें भी थोड़ी सी ख़राब सी थी और चारों टायरों में इसकी जो है हवा भी कम है। तो मुझे लग रहा है कि हवा का कम होने की वजह से भी ऐसा हो सकता है। तो अभी देखता हूँ मैं आगे जाके कि क्या होता है। तो अभी तो मैं टायर चेंज कर रहा हूँ, टायर चेंज करके इसका जो स्टपनी है उसे लगाता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे तो स्टपनी लग चुकी है और ये स्टपनी मैंने यहाँ पे रख दी है। इसके जो तीनों टायर हैं उनको भी चेक किया मैंने, तो उसमें हवा कम ही मिली है मुझे। और ये टायर जो कटा है ये देखा है मैंने कि ये हवा कम होने की वजह से ही जो है किसी गड्ढे या पत्थर वत्थर में, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हवा कम होने की वजह से क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, तो उस वजह से ही ये देखिए टायर मेरा कटा है। तो जहाँ पे मैंने शायद हवा डलवाई वहाँ पे हवा पता नहीं प्रॉपर डली या नहीं डली, ये तो मैं अब आगे जाके ही कहीं पे हवा या पंचर वाले के पास जाऊँगा तभी पता पड़ पाएगा कि मेरी गाड़ी में हवा कितनी है। मुझे तो काफ़ी कम लग रही है चारों टायरों में हवा। तो अब ये कट चुका है टायर, ये देखता हूँ कि इसमें क्या कर सकता हूँ मैं बाद में। तो दोस्तों वहाँ से तो मैं निकल आया हूँ और यहाँ पे एक हवा वाला बंदा मिला, पंचर वाला। तो इससे जब अभी हमने चेक किया इसके मीटर में, तो चारों टायरों में जो है 20 से 25 की हवा थी। मतलब वहाँ पे जो मैंने पेट्रोल पंप पे हवा डलवाई उस टाइम पे उस बंदे ने हवा पूरी नहीं डाली, जिसकी वजह से कि मेरा जो रियर राइट का टायर है वो फट गया। अभी मैंने खुद भी चेक करा है, जो इसके पास मीटर है उससे लगा लगा के चारों में, तो किसी में 20 थी, किसी में 25 थी, किसी में 24 थी, इस तरीके से हवा दिखी है। तो अभी मैं पूरी हवा करा रहा हूँ, ये कह रहा है कि 40-40 हवा कर लो, तो 40 हवा करके अब मैं यहाँ से निकलता हूँ। तो दोस्तों टायर प्रेशर पूरा कराने के बाद अब मैं घर आ चुका हूँ। मूड ख़राब हो गया था, इस वजह से मैंने वीडियो पूरी आ, मतलब आने की बनाई नहीं। तो अभी तक जो मैं वीडियो बना रहा था वो मेरा वीडियो बनाने का मोटिव ये था कि मैं आप लोगों को टाटा नैनो की परफॉर्मेंस और एवरेज बताऊं कि ये किस तरह की परफॉर्मेंस देती है और कितना उसमें एवरेज देती है। तो अभी तक जो मैं चला हूँ और आपने जैसे देखा कि मैं हाईवे पे, ट्रैफिक में, सिटी वाली रोडों पे और ब्रेक टेस्टिंग भी करी मैंने इसके ऊपर। साथ में ही इसका जो टायर प्रेशर था वो काफ़ी कम होने के बाद, मतलब टायर फटने के बाद, और इतना कम टायर प्रेशर, 20 से 25 का टायर प्रेशर था सभी टायरों में, इतना टायर प्रेशर कम होने के बाद भी कितना इस गाड़ी ने एवरेज दिया ये मैं आपको दिखाता हूँ आगे वीडियो में। और तो आप आगे वीडियो देखें मेरी। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, मेरी गाड़ी जो चली थी तिहत्तर हज़ार चार सौ तेईस किलोमीटर चली थी और अब जो है ये तिहत्तर हज़ार पाँच सौ सड़सठ किलोमीटर चल गई है। तो अब मैं दिखाता हूँ आपको इसने एवरेज कितना दिया है कैलकुलेट करके। तो दोस्तों जैसे कि अभी गाड़ी चली है पाँच सौ तिहत्तर हज़ार पाँच सौ सड़सठ माइनस हम करते हैं तिहत्तर हज़ार चार सौ तेईस किलोमीटर, क्योंकि पहले चली थी तो एक सौ चवालीस का हमें एक सौ चवालीस किलोमीटर हम चले हैं। और इसमें अब मैं जो है आपको दिखाऊं किस तरीके से एवरेज टेस्ट करते हैं। जितना हम किलोमीटर हम चले हैं उसमें हमें क्या करना है, भाग देना है जितना हमने पेट्रोल डलाया, जैसे कि सात सौ पंद्रह रुपये का हमने पेट्रोल डलाया था तो ये इसका वो आ रहा है। फिर हमें बराबर करके गुणा कितने रुपए लीटर पेट्रोल है वो डालना है, जैसे कि पचानवे रुपये पैंतालीस पैसा हमारे यहाँ पे पेट्रोल है। तो ये देखिए अब उन्नीस का एवरेज मुझे मिला है, जो गाड़ी यहाँ से लेके मानेश्वर मतलब एक सौ चौवालीस किलोमीटर में उन्नीस का एवरेज दिया है इस गाड़ी ने।
तो दोस्तों कल मेरा फ़ोन डिस्चार्ज हो गया था, जिसकी वजह से कि मैं वीडियो को कंप्लीट नहीं कर पाया। तो अभी तक जो आपने वीडियो में देखा कि मैंने कैलकुलेट करके आपको दिखाया कि 19 का मुझे गाड़ी ने एवरेज दिया है, और मैं जहाँ तक जानता हूँ क्योंकि जिस हिसाब से ये गाड़ी मुझे एवरेज देती थी वो 19 नहीं ज़्यादा 22 से प्लस ही एवरेज देना था इसने, क्योंकि अगर ये टायर प्रेशर और टायर ना फटता तो शायद इससे ज़्यादा ही एवरेज देता, क्योंकि स्टार्टिंग से ही मेरी गाड़ी के जो टायर प्रेशर था वो कम था। फिर उसी कम टायर प्रेशर में मैं गाड़ी को चला रहा था और यहाँ तक कि 80-90 की स्पीड में भी भगा रहा था। उसके बाद मैंने जो है ब्रेक टेस्टिंग भी करी, फिर उन गड्ढों में भी गया और उसके बाद ही शायद टायर फटा है गड्ढों में जाने के बाद। तो ये सब टोटल मिला के मुझे 19 का एवरेज मिला है, जो कि मुझे लगता है कि अभी ठीक ही ठाक है जिस हिसाब से मैंने गाड़ी चलाई और टायर प्रेशर कम होने के बाद भी इतना एवरेज ठीक था। नहीं तो ये गाड़ी मुझे जब भी मैं हाईवे पे निकलता हूँ या ऐसी कहीं भी चलता हूँ तो 22 प्लस ही एवरेज रहता है। यहाँ तक कि मुझे गाड़ी ने जब मैं यहाँ से और अपने गांव ऋषिकेश मतलब ऋषिकेश तक जाता हूँ तो मुझे कभी-कभी 30 प्लस एवरेज भी एक बारी मुझे मिला है इससे, क्योंकि उस टाइम मैंने चेक किया था और बारी मैं चेक नहीं करता, तो इसलिए। तो दोस्तों जो मेरे वीडियो बनाने का मोटिव था वो यही था कि जो टाटा नैनो है उसकी परफॉर्मेंस दिखाना आपको और ब्रेकिंग और जो ये माइलेज कितना देती है ये बताना। तो माइलेज तो इस बारी गलत हो गया, कभी और फिर से बनाऊंगा वीडियो तब दिखाऊंगा। तो अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखी है तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे। और अगर आप भी ऐसे कभी किसी जगह में अपनी गाड़ी को लेके फंसे या ऐसा कुछ आपके साथ भी हुआ है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं, ताकि और लोगों के पास भी आपकी ये इन्फॉर्मेशन जाए और, और लोग भी अवेयर हो सके कि जब भी अपनी गाड़ी लेके कहीं जाना हो तो उनको गाड़ी में क्या-क्या चेक करके फिर निकलें वो। तो thank you so much.